Hello friends, some keys channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ATM के बारे में। इस बैंक के ATM से भूलकर भी न निकाले रुपये, वरना हो सकता है बड़ा नुकसान। जिसने भी रुपये निकाले उनको हुआ बड़ा घाटा। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप भी ATM machine का इस्तेमाल करते हैं तो सावधान हो जाइए। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि रायपुर शहर में एक के बाद दो ऐसे मामले सामने आए हैं जिसे जानने के बाद आप भी ATM से रुपये निकालने में कतराएंगे। दरअसल ATM machine से 500 के नकली नोट और जले हुए नोट निकल रहे हैं। चलिए देखते हैं ये वीडियो। पहला मामला छत्तीसगढ़ के जापकापुर संभाग के सूरजपुर जिले के विश्रामपुर इलाके की है। यहाँ 3 सितंबर को ATM से 500-500 के 12 नोट निकले। रुपये हाथ में लेकर जब वे मिलान करने लगी तो उनके होश उड़ गए। सभी नोट जले हुए थे। 500 रुपये की ये 12 नोट देख ननंद भाभी रह गई हैरान। फिर ATM से जले नोट निकलने की जानकारी पीड़ित ने स्टेट बैंक प्रबंधन को दे दी, लेकिन प्रबंधन उन्हें बिना कुछ उपाय बताए दिन भर घुमाता रहा और दूसरे दिन आने को कहा। अभी तक इस पीड़ित को नकली नोट के बदले असली नोट नहीं मिला है। अब जानते हैं दूसरा मामले के बारे में। दूसरा मामला राजधानी रायपुर का है। यहाँ बारडेरा CRPF camp के पास SBI का एक ATM है। आज यहाँ मंदिर हसौद के रहने वाले दो युवक पैसा निकालने गए थे। दोनों ने 20,000 रुपये निकाले, जिसके बाद ATM से 500-500 के 40 नोट निकले।
SBI ATM से निकले 500 के फटे और नकली नोट देखकर रह गए हैरान, जिसके बाद दोनों युवक काफी घबरा गए थे। दोनों इस घटना की शिकायत करने सीधे मंदिर हसौद थाने पहुंचे, जहां उन्होंने इस मामले की शिकायत दर्ज करवाई, जिसके बाद पुलिस ने नोटों की जब्त कर लिया है। साथ ही आगे की जांच शुरू कर दी गई है। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे की जांच करने के बाद बताया है कि सीसीटीवी फुटेज से देखा जा रहा है कि यह नकली नोट ATM से निकले हैं या फिर दोनों युवक खुद अपने साथ नकली नोट लेकर आए और यह ड्रामा रच दिया। साथ ही पुलिस ने यह भी बताया कि बैंक के बातचीत की जा रही है। आखिरकार इस तरह का नोट ATM में कैसे आया, इसकी सत्यता की जांच कराई जा रही है। आपको जानकर हैरानी होगी, ये दोनों ही मामले SBI ATM की ही है। ATM machine से इस तरह नकली और जले हुए नोट निकले की शिकायत मिलने के बाद भी प्रबंधन की ओर से कुछ भी जवाब आया नहीं है। इधर ATM machine से नकली रुपये निकलने से लोगों में हड़कंप मच गया है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।